प्रॉफिट प्रॉफिट की थी पर उस पर बेस्ट अबने हमने कोई भी कोशन नहीं किया बेटा आज करेंगे कोशन एक बार मैं इंटरस्ट ओन लोन की बात आपको याद करा देता हूँ बेटा इंटरस्ट ओन लोन में मैंने लिखा था कि इंटरस्ट ओन लोन हमेशा P&L अकाउंट का पार्ट होगा याद रखना बच्चो ये P&L अकाउंट का पार्ट होगा दूसरी बात अगर बेटा पार्टनर ने कोई लोन दिया है पार्टनर्शिफ फर्म को और पार्टनर्शिफ फर्म का कहीं भी इंटरस्ट रेट वेंशन नहीं है तो बेटा partnership firm उसे 6% per annum pay करेगी यही बात मुझे Indian Partnership Act 1932 भी बोलता था करने को तीसरी बात मैंने आपको ये भी बोली थी बेटा ये charge against profit है जो interest है बेटा, interest on loan बेटा वो charge against profit है बबु, profit के against charge है paid even if there is a loss इसको तब भी pay करना चाहे loss आजाए चाहे loss आजाए, चाहे loss बढ़ जाए बेटा, दोनों ही case में pay करना है बबु, यही से मैं एक बात link कर देता हूँ concept number one की याद करो बात बेटा, concept number one मैंने कहीं ना कहीं ये बात कर रखी है कि अगर कोई item profit and loss account की given है तो बेटा, firstly हम P&L account बनाएंगे then we will prepare the P&L appropriation account क्योंकि interest on loan P&L account की item है कभी भी बेटा आपको बोलता है interest on loan calculation के लिए तो बेटा पहले profit and loss account बनाना और बात में सोचना P&L appropriation के बारे में तो बावो ये बात बिल्कुल clear होने चाहिए कि interest on loan P&L account की item है तो कभी भी interest on loan का कोई भी discussion होता है firstly prepare the P&L account then we will prepare the P&L appropriation account बेटा, P&L appropriation में मैंने जितनी भी बात किया वो एक exhaustive list है exhaustive मतलब उसके बाहर कुछ भी नहीं जा सकता बेटा, P&L appropriation account स्टार्ट होगा या तो net profit से, या तो net loss से net profit से स्टार्ट होता है तो आपको पता है, टोटल चारी बाते जा सकती है एक तो गया net profit दूसरा गया interest on drawings interest on capital salary commission या remuneration बेटा, उसके बाद balancing के लिए जो भी profit बचता है मैं उसको partner capital account में transfer कर देता हूँ बेटा, ये एक exhaustive list है इसके अलावा कुछ भी नहीं जाएगा ठीक है ना बेटा इसके अलावा कोई भी बात होती है वो सब profit and loss account में होगी P&L account में होगी उसकी बात चलो जी, बच्चो इस पे based हम question करते हैं बेटा, TS गरेवाल से हम question कर रहे हैं और बेटा, आज हम question number 7 कर रहे हैं Question number 7 on page number 2.82 बेटा, page number 2.82 पर हम question number 7 कर रहे हैं पढ़ते हैं बेटा, क्या लिखा है कहता है, Sita और Gita are partner in a firm sharing profit in the ratio of 3 ratio 2 ठीक है जी? Sita और Gita partner है और बेटा, 3 ratio 2 की मिरको PSR given है They had given loan to the firm of rupees 30,000 in their profit sharing ratio on 1st of October 2020 बेटा, बोलता है कि Sita गीता जो partner है उन्होंने मिलकर loan दे रखा है 30,000 रुपे का अपनी profit sharing ratio में on 1st of October 2020 ठीक है जी? बढ़िया बात कहते है ता, partnership deed is silent on the interest on loan from partner partnership deed silent है interest का कोई जिक्र नहीं हुआ वा compute interest payable by the firm to the partner assuming that firm closes its books every year on 31st of March ठीक है जी? बाबू, मेरे को सिर्फ interest की calculation करनी है मुझे यहाँ पर कोई account बनाने को नहीं का question ने question है का compute करो interest payable और बेटा ये assume करते वे कि firm 31st March को books close करती है बेटा अगर ना भी कहता तब भी मैं यहीं मानता कि 31st March को books close होती है लो जी? बेटा दो partner है एक सीता और एक गीता बेटा इनकी profit sharing ratio given है मेरे को 3 ratio 2 बोलता है इन्होंने मिलकर loan किया 30,000 रुपे का firm को जो 1 October को किया बेटा 1 October 2020 को loan किया है बेटा अब एक बात समझने की कोशिश करो इन्होंने मिलकर loan किया है बाबू ये बोलता है कि जो इन्होंने loan किया है वो अपनी profit sharing ratio में किया है ठीक है जी मैं सबसे पहले बेटा इनका loan amount ही निकाल लेता हूँ सीता जोन गीता जोन बेटा देख लेते हैं सीता ने कितना loan किया और गीता ने कितना loan किया बाबू बोलता है टोटल 30,000 उपे का loan किया लेकिन profit sharing ratio में किया अच्छा profit sharing ratio में किया तो सीता का profit sharing ratio क्या है बेटा सीता का profit sharing ratio है बेटा 3 out of total total कितना है 5 तो यानि की बेटा सीता का जो loan में share है वो 3 by 5 है और बोलता है बेटा गीता ने भी जो लोन किया वो अपने रेशो में किया है बेटा गीता का share कितना है 2 out of total यानि की बेटा 2 upon 5 बावु यानि किस से यहां से यह calculate हो सकता है सीता ने कितना लोन किया और गीता ने कितना लोन किया बावु लेकिन मुझे compute क्या करना है interest, logic calculation पिर लो interest की भी interest on सीता लोन बेटा सीता ने लोन कितना किया 18,000 अब बावु मुद्दा यह उड़ता है कि मुझे कोई भी interest rate given नहीं है अगर मुझे interest rate given नहीं है तो firm कितना interest पे करेगी बेटा अभी मैंने समझाया था 6% per annum यह per annum मतलब पूरे साल बर का ब्याज 6% है तो बेटा पूरे साल बर का ब्याज 6% है और बावु क्या इसमें मुझे month mention है बेटा देखो इसने clearly बोला कि जो लोन हुआ है वो 1st October को हुआ है और firm book close करते है 31st March को यानि कि जो आपको ब्याज देनी है वो 6 महीने की देनी है तो बेटा firm पे करेगी 6 month का interest ये interest rate बेटा पूरे साल का है मुझे बेटा 6 month की calculation करनी है तो मैं 6 month की calculation कर रहा हूँ बेटा interest on CETA's loan is 540 अब बेटा गीता के loan पे भी interest देख लो लो जी interest on गीता's loan बेटा गीता ने loan ही कितना किया है 12,000 रुपे का अगेन बाकी सब calculation same 6% firm interest पे करेगी लेकिन ये साल बरका है तो हम calculation 6 month के हिसाब से कर रहे है याने की बेटा 360 तो बेटा interest आ गया CETA को मिलेगा 540 और बेटा गीता को मिलेगा 360 ये दोनों interest firm पे करने वाली है तो बेटा यहां हमारा question number 7 खतम हो जाता है हम एक और question कर रहे है बेटा for further clarification बेटा question number 8 कर लोगे तो हर चीच clarify हो जाएगी question number 8 most important हो जाता है interest on loan में इससे मुश्किल बात नहीं हो सकती तो बेटा हम एक question number 8 कर लेते हैं इसमें बेटा सारे cases है case number 1, case number 2 case number 3, case number 4 तो question 8 करते हैं बेटा 9, 10, 11, 12 बेटा ये 4 question हम homework में रखेंगे अगर आपकी problem आएगी तो बेटा हम एक separate video बना देंगे इन सब question को करने के लिए तेक है अभी हम question number 8 करते हैं 9, 10, 11, 12 homework में लिखेंगे बेटा चलो start करते हैं question number 8 और पहले मैं read में time घच करता हूँ बेटा बोलता है X और Y पार्टनर है किसी firm के जो उनकी PSR है 2 ratio 3 ठीक है जी XY पार्टनर है profit sharing ratio 2 ratio 3 बेटा capital of 2 lakh and 3 lakh respectively बेटा X ने 2 lakh रुपे की capital लगाई और Y ने 3 lakh रुपे की capital लगाई हुई है कहता है on 1st of October 2020 X and Y gave loan of rupee 80,000 and 40,000 respectively to the firm बेटा 1st of October 2020 को X ने जो loan दिया वो 80,000 है और जो Y ने लोन दिया बेटा वो 40,000 है उन्होंने firm को loan दिया partner ने loan दिया है partnership firm को हम तो यही मानें के चाहे किसी outsider ने दिया चाहे partner ने दिया कोई फरक नहीं पड़ता बेटा लोन के केस में कोई फरक नहीं पड़ता कहता है show distribution of profit and losses for the year ended 31st of March 2021 in each of the following alternative case कहता है यह चार अलग-अलग case मैंने दे दिया है इन चारों में आपको क्या show करना है distribution of profit and loss मेरे प्यारे बच्चों यहां पर एक बात बता देनी बहुत जरूरी है जब भी आपको कहे show कर दो distribution of profit and loss profit and loss का distribution show करो बेटा that simply means कि आपको P&L appropriation account prepare करना है जब भी यह कहेगा distribution of profit and losses show करो बेटा आप यह कोई rough calculation में show नहीं करोगे यह कोई interest की calculation नहीं कर रहे बेटा जो directly यही आपका answer बन जाएगा जब वो कहेदे बेटा कि आपको distribute करके दिखाना है profit या loss that simply means you have to prepare the P&L appropriation account यानि कि बेटा इन चारो केस में मुझे P&L appropriation account बनाने पड़ेंगे बिल्कुल सही बच्चो मुझे चारो केस में P&L appropriation account बनाने पड़ेंगे तो बेटा ठीक है हम start करते हैं question number 8 मैं चारो के चारो केस कर दूँगा बच्चो इससे clarity आ जाएगी बाकी बचेवे question करना असान होगा लो बच्चो करते हैं बात बेटा बबु question number 1 मेना सबसे पहले आप interest की calculation कर दो क्योंकि वो बेटा सारे के सारे parts के लिए same रहेगी देखो मैं जितना भी data given है एक जगा पर लिखने की कोशिश करता हूँ question number 8 कहता है X और Y partner है बहुत अच्छी बात इनका profit sharing ratio 2 ratio 3 बहुत अच्छी बात इनकी capital बेटा 2 lakh 3 lakh बहुत अच्छी बात बेटा बोलता है 1 October को 1st of October 2020 को आपने loan किया partner ने जो loan किया बेटा वो 1st of October 2020 को किया जिसमें X का loan amount है बेटा 80,000 और बेटा Y का loan amount मुझे given है 40,000 मुझे कहता है कि firm अपने जो accounts close कर रही है वो 31st of March 21 को कर रही है आप profit और loss को distribute करके दिखाऊ उस चारो case में बेटा मैं case पढ़ता हूँ थोड़ी देर के बाद सबसे पहले interest की calculation कर लो क्योंकि वो सब cases के लिए same रहेगी लो बेटा interest on X loan interest on X loan लो बेटा X ने loan कितना किया 80,000 का क्या कोई interest rate given है नहीं given तो बेटा ना हो कोई दिक्कत थोड़ी है आपको पता ही है as per Indian Partnership Act 1932 बेटा फर्म 6% per annum interest पे करेगी लेकिन ध्यान रहे ये बेटा per annum है और मुझे कब से calculate करना है मुझे तो 1st of October से 31st of March तक calculate करना है तो बेटा ये 6 महीने बैठते हैं लो, फर्म interest पे करेगी 6% per annum के इसाब से 6 महीने का तो बेटा ये interest बैठ जाता है 2400 ऐसे ही बेटा Y के loan पर भी interest की calculation कर लेना लो, interest on Y's loan Y ने जो loan करा बेटा वो 40,000 है 6% per annum interest और 6 month का बेटा interest पे करना है इसका just half आजएगा बेटा यानि की याएगा 1200 क्योंकि loan amount just half है बेटा इसले बेटा interest amount भी just half आने वाली है लो जी, अब cases को solve करो बेटा, case number 1 अब मैं question में बेटा, जितनी भी बाते हैं जो भी और कोई question ने difficulty दिया है, उसको clarify करता हूं देखो बेटा, question ने कहा show the distribution of profit and losses जब मेरे को distribution show करना है that simply means मुझे P&L appropriation account प्रिपेर करना है लेकिन बेटा question में मुझे interest on loan दिया है interest on loan हमेशा P&L account का पाट होता है और question मुझसे कहता क्या है कि prepare करो P&L appropriation क्या मैं directly P&L appropriation account prepare करूंगा, दा answer is big no क्यों करोगे भाई जब मेरे को P&L item P&L account की एक item given है सबसे पहले उसकी adjustment होगी correct net profit में वहाँ से calculate करूंगा तब जाकर मैं उसकी posting P&L appropriation account में करूंगा तब जाके बेटा कहीं हम question को further start कर सकते हैं और फिर कहीं जाकर question को खतम करना है आपको लो जी बच्चो करते हैं बात बाबू case number one मुझे बोलता है if the profit before interest for the year amounted to rupees 21,000 कहता है profit बिना ब्याज दिये before interest बिना ब्याज दिये मेरे को देता है 21,000 लो जी करते हैं बेटा calculation case one की लो case one बेटा सबसे पहले P&L account हम prepare करेंगे सबसे पहले profit and loss account बाबू मैं shortcut में लिख रहा हूँ आपको नहीं लिखना और आपको format भी पूरा बनाना है लो जी बेटा मुझे profit दे रखा है न without interest ठीक है बाबू profit दे रखा है आपको भी पता है बेटा इस account का principal बेटा nominal account है यानि कि सारे profit, सारी income सब gains बेटा credit side लिखे जाएंगे मैंने लिख दिया बेटा buy profit मुझे कितना profit given है बेटा 21,000 given है क्या बेटा मुझे interest on loan P&L account में दिखाना है हाँ बेटा it is the part of profit and loss account लो जी to interest on loan क्योंकि firm pay कर रही है firm के लिए खर्चा और बेटा इस account का नियम क्या है debit कर दो सारे के सारे expenses debit कर दो सारे के सारे losses लो मेरे प्यारे बच्चों मैंने debit कर दिया है बेटा अपना कर्चा X को भी ब्याज देनी है 2400 रुपे या बाबू आप इसको अंदर ही calculation कर लो X को interest देना है 2400 और Y को देना है बेटा 1200 यानि की बेटा total interest पे करना है 3600 हंजी बच्चों बाबू अब मैं क्या करूँगा balancing सबसे असान बात बेटा मुझे क्या करना है balancing करने के लिए क्या करूँ बेटा highest total on the both side बेटा credit side का total 21,000 debit side का कम था इसलिए मैंने highest total लिख दिया both side क्योंकि मेरी credit side जादा है तो मेरा profit calculate होगा और जो P&L account का result आता है उसे हम net profit बोलते हैं बाबू net profit calculate हुआ 17400 अब मैं क्या करूँगा अब prepare करूँगा बेटा P&L appropriation account लो मेरे प्यारे बच्चों अब मैं prepare करने जा रहा हूँ तो बच्चों चलो हमने net profit calculate कर लिया 17400 अब हम क्या करेंगे बेटा इसको post करेंगे P&L appropriation account में by profit and loss account by profit and loss account bracket में आप लिख सकते हो बच्चों net profit बेटा मैंने net profit को post कर लिया 17400 मुझे क्या करना है बेटा इस profit का distribution शो करना है X और Y में और X और Y की ratio given है 2 ratio 3 बेटा कुछ बच्चे पूछ रहेते क्या हम इसको divisible profit लिख ले बेटा लिख सकते हो लेकिन मैं क्या कर रहा हूँ उस divisible profit को उस बाटने वाले profit को मैं बाट के ही दिखा रहा हूँ सीधा बेटा आप divisible profit लिखना चाहो और बाट के दिखाओ बिल्कुल ठीक लेकिन मैं आप ऐसे भी लिख सकते हो 2 profit transferred to 2 profit transferred to X capital account and Y's capital account कि आप profit को transfer कर रहे हो X की capital में और Y की capital में बाबू चाहे ऐसे लिख लो profit transferred to X capital Y capital चाहे बेटा लिख दो 2 partners capital account X capital Y capital या बेटा ऐसे भी लिख सकते हो to divisible profit X capital and Y capital सब method ठीक है बेटा कोई problem नहीं है लो जी मुझे profit को divide करना है X और Y में बेटा share given है मुझे 2 और 3 बेटा X का share है 2 out of total and Y's share is 3 out of total लो जी बच्चो अब हम इसकी calculation कर लेते हैं तो बेटा मैंने calculation कर दी है X को profit में share मिलेगा 6960 और Y को share मिलेगा 10,440 और ये total हो जाएगा बेटा 17,400 तो यहाँ पर हमारा case number 1 बिलकुल finish हो जाता है बच्चो बात करते हैं case number 2 की बबू case number 2 में मुझे बोलता है if the profit before interest for the year amounted to rupees 3000 पिटा अब उसने क्या करा profit की amount change कर दी amount कर दी 3000 पिटा पहले 21 थी अब 3 कर दी मैं सारी calculation जल्दी जल्दी से करूँगा बच्चो आप क्या करना मुझे post करके एके case note करते जाना लो case number 2 की बात करते हैं बच्चो लो case number 2 में बदले का क्या ये समझ लो बावू profit की amount बदल गई है यहापर चलो देखते हैं बेटा कहता है question कहता है profit अब 3000 रुपया है sir interest rate नहीं बदलने वाला ठीक है ना interest rate बदलने वाला ना interest की calculation ये सब parts के लिए save है लो जी interest तो मेरा 3600 याया तो क्या calculate होगा बेटा highest total होंदा both side highest total is 3600 बेटा आपने 3600 both side लिख दिया बावू debit side ज़्यादा है as compared to credit यानि की बेटा losses आएंगे तो बेटा calculate क्या होगा by net loss 600 रुपीज तो बेटा net loss calculate हुआ जब मैं इसको post करूँगा P&L appropriation account में एक तो इसकी side बदल जाएगी as well इसका नाम भी लो जी बच्चो बावू calculation करते हैं हम losses की P&L appropriation account में बेटा आप इसको two side में लिखेंगे लो लिखते हैं बच्चो two side में क्या लिखने वाले हो आप two profit and loss account bracket में net loss कितना बेटा 600 रुपीज अब मुझे क्या करना है बेटा loss का distribution दिखाना है बाट दो बेटा loss को कैसे मिलेगा इस partners को by partners capital account by partners capital account x capital and y capital बेटा x को कितना हिस्सा मिलेगा और y को कितना हिस्सा मिलेगा बाट दो लो जी बेटा 600 में से x का share है 2 by 5 और बेटा y का share है 3 by 5 यानि की बेटा 240 and 360 लो बच्चो मैंने बाट दिया है बेटा मैंने calculation सारी कर दिया है बेटा तो ये हमारा case number 2 खतम हो जाता है अब बात करते हैं case number 3 की case number 3 कहता है if the profit before interest for the year amounted to rupees 5,000 अगर amount profit का 5000 हो तो क्या लो बच्चो अभी 3000 था 5000 हो तो क्या होगा लो कर देते हैं बेटा इसको बड़ा जल्दी से solve बेटा अब बोलता है amount 5000 है लो बच्चो कर देते हैं बेटा अगर amount 5000 है तो highest total होंदा both side highest total is 5000 मैंने दोनों side लिख दिया बच्चो क्या calculate होगा net profit to net profit 1400 बेटा आप P&L appropriation account में क्या करोगे profit को ही लिखने वाले हो 1400 को ही लिखने वाले हो लो बच्चो फटा फट से क्या करो लिख दो बेटा buy profit and loss account bracket में बेटा net profit amount कितनी बेटा 1400 बेटा अब 1400 रुपे का profit बाट दो highest total होंदा both side क्योंकि debit side कुछ नहीं दिया वा highest total is 1400 मैं बाटूंगा किसमें बेटा partner के capital account में two partners capital account x की capital में बटेगा बेटा और y की capital में बट जाएगा लो जी करो calculation बच्चा x का share कितना है बेटा 2 by 5 and wise share is 3 by 5 बेटा 2 by 5 calculation करना 560 and 3 by 5 840 बेटा 560 और 840 मैंने बाट दिये यहाँ पर case number 3 भी पूरा हो जाता है अब बात करते है case number 4 की बेटा case number 4 कहता है if the loss before interest for the year amounted to बेटा इस बार question कहता है profit नहीं है इस बार मिला है loss और loss जो की जो amount है वो 1400 है मेरे प्यारे बच्चो यहाँ question profit से start होगा ही नहीं ठीक है ना इस बार बदल क्या जाएगा बेटा question ने दिया मुझे loss लो बच्चो क्योंकि question ने मुझे loss दिया है तो मैं बेटा calculation दुबारा से करता हूँ लो profit and loss account मैं prepare कर रहा हूँ question कहता है loss पेटा पेणल account का rule याद है nominal account nominal account मतलब सारे losses सारे expenses को debit करना पड़ेगा मुझे question ने loss दिया लो लिखो two losses 1400 interest की calculation दुबारा नहीं करूँगा same है two interest on loan x को मिलेगा बेटा 2400 y को मिलेगा 1200 बेटा total हो जाएगा 3600 highest total on the both side बेटा highest total debit side का total 5000 credit में कुछ भी given नहीं है तो यहाँ पर भी लिखेंगे 5000 और बेटा अब मैं इनको किस नाम से लिखोंगा बाबू क्यूंकि मेरी debit side जादा है तो यह आएगा बेटा by net losses net loss निकल कर आया बेटा 5000 रुपे मैं इसको P&L appropriation में two side लिखने वाला हूँ two profit and loss account bracket में net loss कितना बच्चो 5000 अब इस 5000 को distribute कर दो इनकी रेशो में बेटा highest total उन्दा both side highest total is 5000 बेटा कहा ट्रांसफर होगा यह partner के capital account में by partners capital account बबू X का share कितना है two by five 5000 में two by five X का share है और बेटा Y का share है three by five जाने कि बेटा X को 2000 का losses ले जाने पड़ेंगे और Y को 3000 के और ऐसे करके बेटा हमारे first, second, third और fourth part खतम हो जाते है बेटा question number 9, 10, 11, 12 आप homework में करोगे इसमें मिरको थोड़ी सी surety है कि problem आएगी जरूर question number 11 में जब आपको question number 12 में जब आपको general entry पास करनी पड़ेंगी बेटा कर लेना नहीं होगी तो हम एक separate video बना देंगे अभी हम बेटा अपना concept number 6 स्टार्ट करने वाले हैं बच्चो most important concept में से एक है अभी space की requirement है मुझे तो मैं इसको rub कर रहा हूँ बच्चो concept number 6 हर concept की कोई ना कोई heading होती है बच्चो ये discussion पहले भी बहुत बार हुआ बबो इसकी heading है salary and commission to partners salary and commission to partners लो बच्चो आज हम salary और commission पेच चर्चा करने वाले हैं पार्टनर की बेटा double star on the commission double star on the commission commission में बेटा बहुत बहुत ज़ादा मुश्किल करने की कोशिश कर देगा ये लो समझते हैं बेटा बेटा सबसे पहला point में salary पर लिखने वाला हूँ if the salary is given on monthly quarterly half yearly basis then convert it into full year point number two if partner's commission if partner's commission is charged on net profit before charging such commission then use the formula net profit multiplied by rate of commission multiplied by rate of commission upon hundred if partner's commission is charged on net profit after charging such commission then use the formula net profit multiplied by rate of commission upon hundred plus rate अब बच्चो मैं थोड़ा slow चलूँगा इस चीज को explain करने के लिए मेरे प्यारे बच्चो अब बहुत अराम से इस बात को समझेंगे बेटा आज सिर्फ समझ कर जाएंगे इस पर बेस कोशनम करेंगे जरूर कर लेकिन बेटा इसको बिलकुल क्लियर कर लो बेटा ये जो बात लिखी है ये मैंने concept number one के fifth point में भी लिखी थी अगर किसी salary को किसी भी कोशन में आपको monthly, quarterly और half yearly basis पे दिया जाता है तो बेटा उसकी calculation full year के लिए कर लेना बेटा देखो जब हम profit and loss account बना रहे हैं या profit and loss appropriation account बना रहे हैं हम उसको prepare कर रहे हैं for one financial year हम उसको एक साल भर के लिए prepare कर रहे हैं तो बेटा क्या किसी partner को monthly salary दी हुई है तो क्या एक ही month की दे दू? नहीं बेटा मुझे तो पूरे साल भर की देनी पड़ेगी अगर quarter की दिया तो बेटा एक quarter की देदू? नहीं बेटा मुझे तो 4 quarter की देनी है अगर half year की दिया तो क्या बेटा आधी salary देदू? नहीं बेटा मुझे तो उसको भी साल भर में convert करना है तो ये point की चर्चा हमें पहले भी कर चुका हूँ, इसलिए मेरा मुद्दा आज ये नहीं है बेटा, मेरा मुद्दा ये है बाबो और इसको बहुत अराम से clear करेंगे, देखो बेटा यहाँ partner की commission की बात हो रही है, ऐसी ही एक बात आपको 11th class में पढ़ाई जाती है, managers commission के ना पाट होती है, और बेटा partner की commission, profit and loss, appropriation account का पाट होती है, बाकी difference बोलो तो बेटा कुछ भी difference नहीं है, calculation वही है जो आपने 11th में पढ़ी थी, बेटा बहुत सारे बच्चों ने 11th में या तो ये पढ़ा नहीं होगा, या पढ़ा होगा तो बेटा रट लिया होगा, आज ब If partner's commission is charged on the net profit before charging such commission, then use the formula this and that, बेटा मुझे formula कहा रटवाना है, मुझे तो ये बात को समझाना है, कहता है, अगर partner की commission net profit पर charge करनी हुई, जो before charging such commission है, तो ये formula use कर लेना, लो बच्चों मैं समझाने की कोशिस करता हूँ, आपको इसका मतलब क्या होता है, बेटा मेरी तरफ द जान लो, बेटा मुझे बुलता है, partner is entitled to a commission of 10% on the net profit और बेटा कोश्चन मुझे net profit दे देता है, let's suppose 1 lakh, मुझे calculation को easy रखना है, मुझे concept समझाना है, मेरे प्यारे बच्चों, लो, समझना बच्चों क्या कहता है, कहता है, question कहता है, net profit firm का है 1 lakh और partner को 10% commission देनी है net profit पर, क्या बाबु बहुत मुश्किल बात बोल दी उसने, शैद class 5 वी में मुझे एक बात सिखाई जाती है, बेटा, बाबु partner को 10% commission दे कितनी commission देनी है, बेटा, 10% of the net profit, net profit का 10%, sir, percentage का अपने, आप में मतलब होता है, upon hundred, हंजी, 10% net profit का, क्या हम ये calculation भी नहीं कर पाए, बेटा, ये तो हम बहुत अराम से कर पाए, तो बेटा, second statement, और इस statement में कोई अंतर भी नहीं होता, आज इस बात को बेटा, बिलकुल clarify कर ल बाबु, अगर आपको बोलता है, 10% commission net profit पर है, या आपको बोल दे, 10% commission net profit पर है, before charging commission, इन दोनों बात में कोई अंतर नहीं होता, मैं clarify करता हूँ, इस word का मतलब, बाबु, अगर आपको ये ही question दे देता, तो इसका मतलब सेम होता, लेकिन समझने की कोशिश करना, उसने बो profit, before charging such commission, कहता है, net profit, commission कितनी है, 10% of the net profit, before charging commission, before charging commission कहता है, 10% उस net profit का, जिसमें कोई commission charge ना होई भी हो, charge होई ना होई भी हो, मतलब, बेटा, charge का मतलब, deduction से होता है, कहता है, partner को commission कितनी देनी है, 10% of the net profit, before charging commission, बेटा, उस net profit का, जिसमें कोई commission charge ना होई हो, तो बेटा, मैंने कब charge करी, मैंने तो उसने मना कर दिया, कुछ charge मत करो, मैंने नहीं करा charge, लो बेटा, profit कितना दिया होई, 1 lakh, 10% of 1 lakh, again 10,000, बेटा, इस बात में, और इस बात में कोई अंतर नहीं है, word अराम से समझो, 10% of the net profit, अगर ये कह दे, तो ठीक है, सिधा directly 10% निकाल दो net profit का, अगर कह दे, 10% of the net profit before charging commission, 10% of the net profit before charging commission, उसमें कुछ charge मत करना, commission के नाम का, बेटा मैंने कुछ भी चार्ज नहीं करा, मैंने चार्ज करा जीरो उसने का कुछ भी चार्ज ना करना, मैंने करा ही नहीं बेटा कुछ भी चार्ज तो बाबू, इन दोनों statement में कोई भी अंतर नहीं होता statement 2 और clarify हो जाएगी बेटा, जब मैं बेटा statement 3 समझा दोगा अभी इस समझते है statement 3, मैं इसको mark कर रहा हूँ बेटा most, most important, मैं इसको mark कर रहा हूँ बेटा, most, most important और यह most important की power बलकी N, math वाले बच्चे समझ गए मैं ने कर दिया बेटा, most important की power N, math वाले बच्चो को याद आ गई math की लो बच्चो, मैं statement 3 को explain करने के लिए एक example दे रहा हूँ अब मैं इसके उपर 10 से 15 मिनट खर्चने वाला हूँ बच्चो, लो समझना Example, wise commission is 10% of the net profit after charging such commission और बेटा, मुझे मालो net profit question ने दिया 3,30,000 मुझे net profit question ने दिया 3,30,000 बच्चो, बहुत राम से समझने की कोशिश करना बबू, बोलता है, वाय को commission देनी है 10% देनी है किसका net profit का after charging such commission और question ने मुझे net profit दिया 3,30,000 मेरे प्यारे बच्चो, समझने की कोशिश करना रटने के लिए मैंने formula जरूर लिख दिया है लेकिन मैंने एक बार भी आपको नहीं का कि formula पढ़ो बेटा, मैं समझाओंगा पहले फिर formula से link करूंगा तब बेटा, एक बार में clarity होगी लो बच्चो, समझो बेटा, जैसा ये कहता है, बिल्कुल वैसा लिख दो जैसा ये चाहता है, बिल्कुल वैसा लिख दो लो, इसने कहा क्या? कहता है, Y को commission दे दो मैंने का, जी ठीक है, Y को commission देनी है लिख दिया, Y is commission मुझे बता दो कितनी देनी है कहता है, 10% दे दो net profit का अगर बेटा इतना ही कह देता तो मैं लिख देता 10% दे दिया जी net profit का लेकिन इसने ऐसा नहीं का अगर यह कहता 10% दे दो net profit का और आगे कुछ भी ना लिखता तो बेटा मैं दे देता 10% net profit का लेकिन इसने ऐसा नहीं का बच्चो इसने क्या बोला वाए को कमीशन दे दो कितनी 10% of the net profit after charging such commission बाबू कहता है 10% दे दो किसका net profit का लेकिन कौन से net profit का after charging such commission उस net profit का जिसमें ये commission माइनस हो चुकी हो अच्छा ये बोला इसने बेटा ढंग से तो पड़ो आप रटते हो चीजों को जैसा ये चाता है वैसा लिख दो ना वैसा क्यों नहीं लिखते आप कहता है वाए को commission देनी है मैंने लिख दिया जी वाए को commission देनी है कितनी 10% of the net profit क्या ये बोला इसने नहीं अगर ये बोलता तो 10% multiplied by net profit इसने बोला 10% of the net profit after charging such commission 10% of the net profit कौनसा net profit जिसमें ये commission charge हो चुकी हो उस net profit के 10% की बात करता है जिसमें ये commission already deduct हो चुकी हो अच्छा तो ये बोलता है बेटा देखो इसी चीज को मैं solve करता चला जाऊंगा और end में जो result आएगा बेटा वो वाए कि commission जरूर आ जाएगी देखो मैं calculate करता हूँ बेटा मैंने लिखा wise commission is equals to बेटा 10% को 10 by 100 लिख रहा हूँ मैं multiplied by net profit मुझे question ने दिया 3,30,000 minus wise commission minus wise commission लो बच्चो बेटा wise commission is equals to बेटा मैं bracket open करूँगा बलकि इसको मैं यहाँ से cutting कर लेता हूँ यह 1 by 10 है बेटा मैं bracket open करूँगा तो यह 3,30 के साथ भी रह जाएगा और यह 1 by 10 wise commission के साथ भी चला जाएगा लो बच्चो पावू 10 से यह 0 cancel कर दी मैंने wise commission is equals to 33,000 minus 1 by 10 wise commission लो बच्चो अगर आप इस 1 by 10 wise commission को इधर ले आओ तो क्या होगा wise commission plus 1 by 10 wise commission is equals to 33,000 मेरे प्यारे बच्चो ठीक है जी LCM ले लो 10 बबू 10 LCM आगया यहाँ पर आएगा 10 wise commission plus 1 wise commission is equals to 33,000 यानि कि आजेगा 11 by 10 wise commission is equals to 33,000 बेटा cross multiplication कर दो 10 multiply में चला जाएगा 11 divide में आजाएगा wise commission कितनी calculate होगी 33,000 multiplied by 10 divided by 11 बाबू यह आईगी 30,000 मैंने इतने बड़े method से solve करके दिखाया मेरे प्यारे बच्चो मैं और clarify करूँगा मुझे space की requirement है मैं यह 2 point रब कर रहा हूँ point number 3 अभी यहीं लिखा रहेगा और as it is लिखा रहेगा लो जी बेटा मैं क्या कर रहा हूँ एक बार pndl appropriation account बना कर दिखा रहा हूँ आपको लो बच्चो pndl appropriation account मैंने क्या करा बेटा net profit क्या करा बेटा पोस्ट कर दिया यह दिया वा है net profit 3,30,000 मैंने लिख दिया बेटा buy profit and loss account bracket में लिख दिया बच्चो net profit कितना 3,30,000 मैंने अभी वाई की commission निकाली वाई की commission आई 30,000 करो जी पोस्ट 2 वाई कमीशन लिख दो बच्चो 30,000 बाबू divisible profit divisible profit याद profit कितना बचा मैं अभी यह नहीं लिख रहा हूँ किसी partner capital का नाम नहीं लिख रहा मैंने लिख दिया यह 3,00,000 बच्चो लो बच्चो analysis करो मेरे प्यारे बच्चो इस बात पर कहता है वाई को commission देनी है 10% उस net profit का जिसमें commission पहले ही minus हो चुकी हो वाई को कितनी commission देनी है 10% net profit का नहीं 10% of the net profit after charging such commission अब देखो बेटा बबू अगर यह कहता वाई को commission देनी है 10% of net profit तो directly मैं 10% निकालता 33,000 लिखता और मेरा answer आ जाता 2,97,000 लेकिन इसने क्या बोला वाई को commission देनी है उस net profit का उस net profit का जो commission less करने के बाद आया हो बेटा यह वही net profit है जो commission देने के बाद आया क्या इसका 10% ही मिल रही है commission हाँ बच्चो देख लो देख लो मेरे प्यारे बच्चो मैं आपको analysis करा रहा हूं रटवा नहीं रहा किसी बाद का बेटा अगर यह कहता 10% net profit का दिनी है फिर तो 33,000 आई गया था इसने बोला उस net profit का 10% मिलनी चाहिए जो commission less करने के बाद आया यह वो net profit है बेटा जो commission less करने के बाद आया क्या इसका 10% ही मिल रही है commission हाँ बेटा इसका 10% ही मिल रही है बाबू यहां से आपको clarify होगा कि आपने answer ठीक किया के नहीं बाबू यह उसी net profit है यह वही net profit है जो commission charge करने के बाद आया क्या इसका 10% ही मिल रही है बेटा बिलकुल इसका 10% मिल रही है बेटा मैंने यहां से भी समझाने की कोशिश करी यहां से भी समझाने की कोशिश करी लेकिन क्या paper में मेरे पास commission की calculation के लिए इतना time होगा नहीं होगा सच में नहीं होगा बेटा accounts क्योंकि बहुत lengthy हो जाती है paper साथ में बहुत lengthy आता है सर इतना time है commission calculate करने के लिए नहीं होगा समझने के लिए इससे अच्छा method कोई नहीं हो सकता लेकिन बेटा रटा मारना है तो यह अच्छा है समझो बेटा इस बात को यह कहता है अगर कभी partner की commission निकालनी हो उस net profit पे निकालनी हो जब बेटा commission less करके आए तो उसके लिए यह formula यूज करो लो बेटा मैंने क्या करना है y की commission निकालनी है 10% of the net profit after charging commission लो सिधा यहां से निकालो बेटा इसी formula से y की commission निकालनी है 10% of the net profit after charging such commission मैंने बेटा net profit लिख दिया rate of commission लिख दिया commission का rate कितना है बेटा 10% बेटा upon में क्या लिखना है 100 plus rate 100 rate कितना दिया था commission का question ने मुझे 10% दिया था लो बच्चो हो गया खतम बेटा 3,30,000 multiply by 10 divided by यह कितना हो गया 110 0 से 0 cancel बेटा क्या आ गई y की commission सर 30,000 तो इतना बड़ा formula निकालने पर भी 30,000 आई तो हम इस formula को क्यों नहीं use कर सकते बेटा कर सकते हैं लेकिन क्योंकि एक रटने का अच्छा measure है मैंने सोचा पहले मैं clear कर दू इस बात का मतलब क्या होता है बेटा रटा मत मारते बैठ जाना पूरी जिंदगी इस चीजों को समझने की भी कोशिश करो कि किसी statement का मतलब क्या होता है मैंने statement का मतलब clarify करने की कोशिश करी बेटा इसके अलावा आपकी कोई भी problem रहे गई हो इस topic में तो tension मतले ना कल next lecture में मैं आते ही क्या करूँगा बेटा एक बार इसको revise कर दूँगा फिर हम इस पर based question भी करेंगे ठीक है ना और कल बेटा जो interest on loan का मैंने homebook दिया है उसके भी मैं एक दो question और कर दूँगा तो आज के लिए हम इतना ही रखते हैं कल मिलेंगे बाई बाई